बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं ये सोच के कि मैं paytm यूज़ करता हूँ, भाई paytm तो बंद होने वाला है, अब क्या होगा। तो इसी वजह से पूरे इंडिया में ही एक ऊपर नीच का सिचुएशन शुरू हो गया है और उसमें आरबीआई ने कुछ ऐसा एक ऑर्डर लेके आए हैं या एक इंस्ट्रक्शन लेके आए हैं जिसके वजह से शायद ये paytm वाला जो टेंशन है वो शायद खत्म होगा। लेकिन paytm का कौन सा सेगमेंट में काम हो रहा है, कौन सा सेगमेंट पे काम नहीं होगा, ये सारी चीज भी हमें जानने की जरूरत है। और जो जैसे कि आपको दिख रहा है यहाँ पे लिखा हुआ है कि टीपीएपी का रिक्वेस्ट कंसिडरेशन के लिए बताया गया है। अब ये टीपीएपी क्या है टी और इसके साथ एनसीपीआई का भी क्या रिश्ता है, हमें तो पता है कि सबसे ऊपर जो आ, एक आ, अगर हम बताएं कोई इंस्ट्रूमेंटल या कोई डायरेक्टोरियल कोई एक आ, कोई जगह है या कोई इंस्टीट्यूशंस है, वो भारत की इकोनॉमी के लिए क्या है, वो आरबीआई है। लेकिन आरबीआई भी अभी बोल रहा है एनपी एनपीसीआई को कि कुछ paytm के चीजें कंसिडर करने के लिए, जिसमें से टीपीएपी का रिक्वेस्ट को देखने के लिए बताया गया है। तो ये कंसिडरेशन की जरूरत क्या पड़ी, ये भी हमारी आज की चर्चा के विषय है। तो ये जो सेशन है इसको शुरू करने से पहले मैं आपको जरूर बताने वाली हूँ कि इस सेशन को लास्ट तक जरूर देखना है, ठीक है। पेपर देना है ना, क्लियर भी करना है, और ये सेगमेंट आपको फ्री में मिल रहा है यूट्यूब के ऊपर, तो आपको ये पूरा देखना है और चीजों को समझना है और उसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, नोट्स बनानी है। अगर आप नोट्स बनाने भी मजे मतलब आपको अच्छा नहीं लगता कि कौन नोट्स बनाता है, तो आप जाके हमारे टेलीग्राम चैनल पे ऊपर जाके इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हो। और हमारी जो MALUKA IAS के जो फाउंडेशन बैच है 2025 का, उस पे ज्वाइन करने के लिए मैं आपको जरूर बताऊंगी। यहाँ पे जो दिए गए नंबर है यहाँ पे कॉल करिए, अभी 30% डिस्काउंट चल रहा है, इस पे आप जरूर ज्वाइन कर सकते हैं इस डिस्काउंट के साथ। यहाँ पे डिटेलिंग्स में आपको पढ़ाया जाएगा और बिल्कुल प्रीलिम में एनसीईआरटी की बेसिक से लेकर एडवांस तक आपको पढ़ाया जाएगा और उसके साथ बहुत सारे आपको सुविधाएं मिलने मतलब मिलेगी इस बैच में। तो सारे जानकारी आपको इस नंबर से मिल जाएगी और कैसे एडमिशन लेना है उसके बारे में भी आप यहाँ से बात कर सकते हो। MALUKA IAS की जो मैगजीन है वो अब अवेलेबल हो चुका है और वो मार्केट में भी आपको मिलेगा हार्ड कॉपी सॉफ्ट कॉपी के अंदर, और उसके साथ आपको घर बैठे भी वो मिल सकता है। तो इस वजह से भी आपको एक ही नंबर पे कॉल करना है, जो नंबर अभी दिए गए थे उसी नंबर पे कॉल करके इसकी जानकारी आप ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन के बारे में। तो बेसिकली paytm क्या है आपको पता ही है, paytm भाई एक ऐप है। बेसिकली paytm ऐप के थ्रू डिजिटल पेमेंट करने की सुविधा होती है। अब इस ऐप के अंदर से यूपीआई पेमेंट होना या कोई वॉलेट पेमेंट होना, और सबसे बड़ी बात जो मुझे हमें सबको पता है, क्यूआर कोड होता है, उसको देखकर उसको उस, उसके थ्रू पेमेंट कर सकते हैं और अपने बैंक अकाउंट या डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या paytm वॉलेट से पैसा ऐड या विड्रॉ कर सकते हैं। और ये जो paytm ऐप है ना, ये ऐप किसके ऊपर काम कर सकता है, मतलब ये कि अगर आपको पूछा जाए कि paytm आरबीआई के थ्रू काम करता है तो आपको बताना है नहीं, paytm एनपीसीआई जो हमारे नेशनल जो पेमेंट सेगमेंट है, जो इंस्टीट्यूशन है, उसी के साथ क्लोजली कोलैबोरेट करके काम करता रहा। और एक्चुअली इसके जो जैसे कि paytm एक सेगमेंट है, वैसे ही एनपीसीआई की यूपीआई इंफ्रास्ट्रक्चर है और इसको छोड़कर भी एनईटीसी है, बीबीपीएस है, ये सारे चीज का यूज करता है कौन, एनपीसीआई। और उसके थ्रू अपने जो कस्टमर्स होता है, जो मर्चेंट्स होता है, उनको सीमलेस और सिक्योर पेमेंट एक्सपीरियंस देते हैं। अब एनपीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, National Payment Corporation of India. ये है नेशनल पेमेंट कॉर्पोरेशन इंडिया। तो बेसिकली जितने सारे इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया में ये पेमेंट करा जाता है वो सारे इसके थ्रू होता है, ठीक है। इस corporation India is the parent आप ऑर्गेनाइजेशन कह सकते हो जो ये सारे चीजों को ऑपरेट करता है और इसकी जो सेटलमेंट है, इसकी जो सिस्टम है, ये सारे चीजों पे ये अपना देखभाल रखते हैं। यूपीआई हो गया, आईएमपीएस हो गया, एनईटीसी हो गया, नैश होता है, ये सारे जैसे प्लेटफॉर्म है, ये सारे प्लेटफॉर्म जो चलता है, कैसे चलता है, क्योंकि एनपीसीआई के साथ इसका कोलेबोरेशन है। एनपीसीआई का एक विजन है कि इंडिया को एक कैशलेस और डिजिटल इकोनॉमी बनाए और हर इंडियन को डिजिटल पेमेंट की एक्सेस दे। अब अगर हम बात करें कि ये paytm कैसे एनपीसीआई के अंडर काम करता है और इसको कैसे फायदा होता है, वो चीज अगर हम बात करें तो आपको पता ही होना चाहिए कि एनपीसीआई paytm के साथ कैसे काम करते हैं, क्योंकि जैसे बाकी सारे जो आप फोन पे ले लो, गूगल पे ले लो, इनके एक पेरेंट मर्चेंट बैंक है, लेकिन paytm अब तक कैसे काम कर रहे थे, paytm के पेमेंट बैंक है, उसी पेमेंट बैंक के अंदर आपको एनपीसीआई या डीबीटी के थ्रू आपको खुद की जो बायो मतलब जो डिटेल्स है, जैसे कि आपका फोन नंबर हो गया, बैंक अकाउंट हो गया, उसको जुड़ना होता है। और ये ऐसा ऐप है कि ये बहुत सारी डिजिटल पेमेंट करने की सुविधा देती थी। अब ये ऐप आपसे मतलब ये ऐप, ये जो ऐप है इससे आप नॉर्मली यूपीआई पेमेंट कर सकते हो, वॉलेट पेमेंट कर सकते हो, ये तो पता ही है। लेकिन ये एनपीसीआई के साथ क्लोजली कोलैबोरेट करते हैं इसलिए क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि एनपीसीआई यूपीआई इंफ्रास्ट्रक्चर और एनईटीसी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, बीबीपीएस है, ये सारे यूज करता है और बेसिकली paytm के साथ भी ऐसे ही ये काम करता है जैसे कि ये अलग और जो डिजिटल ऐप है उनके साथ जैसे होता है। अब जो क्वेश्चन आ रहा है कि paytm बंद हो जाएगा, तो आपको बता ही देते हैं कि इसको लेकर इतना टेंशन लेने की बात नहीं है। वैसे इंडिया के अंदर फोन पे, गूगल पे, या बाकी बहुत सारे डिजिटल ऐप है जिसमें पेमेंट ऐप है जिसके थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन कुछ इंसान ऐसे हैं ना कि भाई हम तो शाहरुख के ही फैन है, मुझे सलमान खान नहीं चाहिए, मुझे मैं तो अमिताभ बच्चन की फैन हूँ, मेरे को धर्मेंद्र नहीं चाहिए। वैसे ही कुछ लोग हैं भाई नहीं मेरे को paytm ही चाहिए। फिर उनके लिए बता देते हैं कि आरबीआई ने paytm की जो पेमेंट बैंक है उनके साथ कुछ नॉन कंप्लायंस की वजह से उन्होंने बताया कि 15 मार्च 2024 तक अपने ऑपरेशन बंद करने की ऑर्डर दिया है। इसका मतलब यह है कि 15 के बाद paytm ऐप पर यूपीआई पेमेंट्स नहीं हो पाएंगे क्योंकि paytm पेमेंट बैंक टीपीएपी नहीं रहेगा, जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। अब ये टीपीएपी नहीं रहेगा, ये सुन के paytm को भी बड़ा टेंशन हुआ। मतलब ये होता है थर्ड पार्टी ऑथेंटिकेशन। अब थर्ड पार्टी अगर इनके पास नहीं रहेगा तो ये क्या करेगा, तो paytm के जो कंपनी है ना, पेरेंट कंपनी, ये इनका नाम है 197। paytm कंपनी जिनके हाथ में है वैसे है 197। जैसे आपको पता है ट्विटर जो कंपनी है उसके मालिक कौन है, आपको अब अच्छे से पता है, राइट। तो वैसे उनके अंदर जैसे बहुत सारे टेस्ला भी है, ऐसे ट्विटर भी है, बाकी बहुत सारे सेगमेंट है। वैसे ही अगर हम बात करें तो paytm के अंदर, वैसे कमेंट में बता देना, आप सभी को तो पता ही है कौन है, मैं जानबूझकर नाम को नहीं बोला, जस्ट टू सी कि आप लोग कमेंट करते हो कि नहीं करते हो, ठीक है। मैं देखती हूँ आपके आप आप कितने ध्यान से ये लेक्चर सुन रहे होंगे, है ना। चलो, तो paytm ने क्या कहा कि वो अपनी जो पेरेंट कंपनी है 197 कम्युनिकेशन लिमिटेड, उन्होंने बताया कि एक काम करते हैं कि हम खुद से एक टीपीएपी बना लेते हैं। अगर paytm की जो टीपीएपी है वो अगर नहीं काम कर रहा है तो हम ही खुद से एक टीपीएपी बना लेते हैं और वो एनपीसीआई को भेजते हैं रिक्वेस्ट अप्रूव करने के लिए, क्योंकि एनपीसीआई जब भी आ, आ, जो अप्रूवल दे देगा तब जाके एनपीसीआई से वो टीपीएपी का एक्सेस मिल जाएगा। अब आपको लग रहा है, आप देखोगे अगर आपके पास कोई भी मानो के कोई भी यूपीआई है, आप ऐसे लिखते हो ना, मानो आपके नाम है आ, साधन, ठीक है, आप ऐसे लिखते हो, फिर एट द रेट जाके यहाँ पे कुछ बैंक का नाम होता है, जैसे कि एसबीआई है ना, SBI dot com, या होता है ओके एसबीआई, ऐसे होता है ना सारे। तो ये जो आप लास्ट में देख रहे हो ना, ये काम होता है टीपीएपी का। अब आरबीआई ने एनपीसीआई को paytm का जो टीपीएपी है उसकी रिक्वेस्ट को क्या करने बताया है, इसको थोड़ा कंसिडर करने के लिए बोला है।
अब आपकी जो क्वेश्चन हो रहा है, जैसे मैंने आपको बताया, इसका अगर फुल फॉर्म देखें, इसको कहते हैं थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस प्रोवाइडर। अब टीपीएपी एक ऐसा एंटिटी होता है जो कि यूपीआई कंप्लायंट और ऐप कस्टमर को प्रोवाइड करता है, और उनको बेसिकली क्या करता है, उनको पेमेंट ट्रांजैक्शन में, देखो जैसे गूगल है, अमेजन है, इनको इनके थ्रू ये पेमेंट कंसिडर कराने की काम करते हैं, ठीक है। और provide the application layer for processing UPI payment. आप टीपीएपी अगर टीपीएपी नहीं हो रहा है तो आप यूपीआई के थ्रू, मतलब आप जो पेमेंट करते हो ना, आपके पास गूगल पे है या आपके पास फोन पे है या आपके पास और कोई भी पेमेंट एप्लीकेशन है जिससे आप पे करते हो, ऐसे क्यूआर कोड पकड़ के ऐसे या फोन नंबर डाल के करते हो, वो जो एप्लीकेशन के ऊपर होता है वो यूपीआई एप्लीकेशन होता है। अब यूपीआई से एप्लीकेशन का तभी एनरिच्ड हो सकता है जब जाके आपको टीपीएपी का एक्सेस मिलेगा। तो paytm के ऊपर से वो एक्सेस हटाया गया है, इसलिए paytm ट्राई कर रहा है आपने खुद की टीपीएपी बनाने की। अब उनके ऐप्स एनपीसीआई की सिक्योरिटी स्टैंडर्ड्स और कंप्लायंस गाइड को अगर फॉलो करेगा तो देखा जाएगा। तो ऐसे पहले भी एक क्लास में, एक सेशन में आपको मैंने डिटेल्स में बताया था कैसे एनपीसीआई काम करता है, कैसे अगर एक आदमी अगर आ, किसी की क्यूआर कोड देखकर वाई आदमी को पैसा ट्रांसफर कर रहा है तो वो प्रोसेस कैसे होता है, एनपीसीआई बीइंग द प्लेटफॉर्म वो कैसे पैसे को अपने ऊपर लेके उसको दूसरे बैंक के थ्रू उसके हाथ में पहुंचाता है, ये सारे इसके बारे में हमने ऑलरेडी एक क्लास कर चुके थे, ठीक है। अब अगर आपको बताया जाएगा कि paytm के लिए क्या सीन है तो आपको बता देते हैं कि paytm की जो आ, मतलब वो जो पेरेंट कंपनी है वो सही से काम करे, इसके लिए तो ऑलरेडी आरबीआई ने बोल चुके हैं। लेकिन और एक चीज आपको बताई देते हैं कि paytm के ऊपर जितने सारे अदर वॉलेट पेमेंट्स होता है, जैसे कि क्यूआर कोड पेमेंट्स हो गया, स्टॉक मार्केट हो गया, म्यूचुअल फंड, फास्टैग, ये सारे सर्विस पे कोई असर नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। तो बेसिकली अगर paytm के थ्रू आप किसी के पैसा भेजना चाहते हो through the Paytm payment bank, जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे, जैसे अगर फोन पे से आप अगर कोई पैसे भेजना चाहते हो तो वो उसको किसके थ्रू जाना पड़ रहा है, आईसीआईसीआई बैंक के थ्रू, और गूगल पे पे जा रहा है एक्सिस बैंक के थ्रू, राइट। भले ही ये जो कस्टमर्स है जो पैसा सेंड कर रहे हैं उनका दूसरे बैंक में अकाउंट हो, लेकिन यहाँ पे जब सीन आ रहा है यहाँ पे paytm का, तो paytm और कोई ऐसे जो ऑथोरिटेटिव बैंक है उससे नहीं कर रहा है, भले किसका कर रहा है, paytm पेमेंट बैंक से कर रहा है।
अब ये paytm पेमेंट बैंक को ही रोक लगाया गया है, समझ में आ गया। तो बेसिकली पेमेंट के थ्रू, paytm पेमेंट्स के थ्रू, अगर paytm बैंक के थ्रू अगर कोई चीज ना हो रहा है और डायरेक्टली ये सारे चीज मतलब फास्टैग या कोई रिचार्ज, ये सारी चीज जो paytm से आप पहले करते थे, मेट्रो का कार्ड अगर आपको रिचार्ज करना है या चीजें करना है, इन दैट केस आपका अगर यूपीआई के हिसाब से अगर अपना आपके पास ऑलरेडी एक यूपीआई आईडी है, उसको अगर paytm के साथ आप लिंक कर रहे हो तो आपके जो ट्रांजैक्शन है उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास सोल paytm का ही यूपीआई मतलब paytm के थ्रू वैसे एट द रेट paytm वाला आपके पास कुछ है, तो on that case there will be a problem, ठीक है, ट्रांजैक्शन नहीं हो पाएगी जब तक ये टीपीएपी एक्सेस नहीं पा-, पाता थ्रू द paytm. समझ में आ गया चीज? तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड तो था, लेकिन आई थिंक ये विजन मतलब ये जो क्लास था ये आपके लिए बहुत इंसाइटफुल रहा होगा। जितना जो विजन मैंने क्लियर करने की कोशिश किया शायद आपके दिमाग तक पहुंच गया होगा, वो मुझे कमेंट में जरूर बताना कि if you like the class और नॉट। आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना, पढ़ाई अच्छे से करना, be a responsible citizen and जय हिंद।